ये वीडियो सेव करके रखे, मेडिकल इमर्जनसी में बेहत काम आने वाला है, आपने देखा होगा कि रात में कई बार सरदर्द, पेट दर्द, डाइरिया की प्रॉब्लेम आती है, दाथ दर्द होता है, कभी-कभी छोटे बच्चे अगर घर में हैं, तो अचानक से रोके मेडिकल इमर्जनसी आती है, तो ऐसे सिचुशन में रात में हमें कोई डॉक्टर्स भी अवलेबल नहीं होते है, तो हमें कौन-कौन सी चीजे पता होनी चाहिए, ऐसे आठ इंफॉर्मेटिव कुछ टिप्स में आपको बताऊंगी जो आपको बेहत काम में आएगी, तो च प्राणी लेना है, उसमें दो पिंच नमक एड़ कर देना है, जो भी योज करते है, दो पिंच ही करना है, जादा नहीं, तीन स्पून शुगर एड़ कर देने, इससे घू लेना है, पी लेना है, तुरन डाइरिया की प्राब्लम क्लियर हो जाती है, फॉर्स टाइम में रि हमें समझ में नहीं आता है कि इसका रिजन क्या है, ऐसे सिच्वेशन में बिल्कु सिंपल सा घरे लो उपाय करना है, एक स्पुन नॉर्मल पानी लेना है, उसमें एक चुटकी से भी कम हिंग मिला देना है, उसे घूल लेना है, बच्चे को पिला देना है, जादा तर गैस के कारण पैट दर्थ होता है बच्चों का तो इसके कारण रात में रोके टते है, हिंक का पानी जैसे भी आप इसे पिलाएंगे तो गैस पास हो जाता है, पैट दर्थ कम हो जाता है, बच्चे आराम से सो जाते है. To tip number three, हम घर के रोज के काम करते हुए, या फिर छोटे ब के अंदर जलन कम करने में शहद काफ़े best result देता है जादा जलन हो रही तो थोड़ी देर के लिए एक पॉट में पानी लेना है उसमें ice cube deep कर देने है और ice cube वाले पानी में हमारा जला हुआ पार्ट उसमें deep कर देना है तो जलन कम करने में इसके भी best result मिलते है टीप नमबर 4, रात में आचानक से पेट दर्द बढ़ जाता है, हम सो भी नहीं पाते हैं, ऐसे सिचुशन में एगलास पानी लेना है, उसमें एक स्पून सोफ मिला दे और दो पिंच हिंग मिला दे और एक पिंच इसमें सिंधा नमक या काला नमक अड़ कर देना है, इसे ब ढुट। लगाया है, तो बिल्कूँ सिंपल सा घरेव उपाय करना है, एक गलास पानी लेना है, उसमें फीट करी का एक छोटा टुकडा लेना है और पानी में दो तीन राउंड घुमा लेना है, फीट करी मतलफ माराथी में उसे तुर्टी भी कहा जाता है, तो यह जो पा अगर अगर अऔर अगॉबस को अध मेरिं ले लाओ करने के बाद में कावां नहीं करने के बांद इस पर बदों छोड़ें इस कम करने में दर्थ कम करने में इसके तुरंट अच्छे रिजर्ट मिल जाते हैं। टीप नमबर 6 अचानक से दिन भर में कुछ काम करते हैं तो इतना सरदर्थ होने लगता है कि हमें आगे के काम सूचते नहीं हैं। तो ऐसे सिचुशन में घर में सिंपल सा एक उपाय करना है। कई लोगों को आदत होती है कि तुरंट गोली मंगा लेते हैं और ले लेते हैं। तो बिल्कुल कम समय में उसके रिजर्ट में मिल जाते हैं लेकिन बाद में इसके साइड इफेक भुगतने पड़ते हैं। गोली लेने के आदत काफी बुरी होती है। बिल्कुल सिंपल सा घरेलो उपाय। उसके लिए एक पुन अजवायन देनी है। एक गलास गरम पानी बना लेना है। और अजवायन गरम पानी के साथ निगल लेनी है। बिल्कुल पाच से दस मिनिट में आपको तुरंत आरा मिल जाता है, सरदर्द आप भूल जाएंगे, दूसरा और एक उपाय करना है, जब भी सरदर्द करता है, तो हमारा ये जो थम और इंडेक्स फिंगर है, इसके एक्जेक बीच में, यहाँ पर हमें प्रेशर देना है, ए काफी इंपर्टन है, बहुत से लोगों में ये प्रॉब्लम रात में ही क्रियेट होती है, नीन में, नस पर नस चड़ना, पैरों में क्रैम पाना, ये काफी दर्दनाग होता है, हम हिल भी नहीं पाते है, तो ऐसे सिच्चूशन में अगर आपके राइट लेग में ये प्र अगर आपके लेफ्ट लेग में ये प्रॉब्लम क्रियेट होती है, तो राइट हैंड के एक्जेक मिडल फिंगर के नेल्स के नीचे आपको इस प्रकार से प्रेशर करना है, एक मिनिट के लिए तुरंत आरा मिलेगा, टीप नमबर 8, किसी को हार्ट अटैक आ रहा है, पू के लिए आपको सिंपल सा एक उपाय करना है, मरीज के स्मॉल फिंगर के एक्जैक नेल्स के साइड में, नेल्स के नीचे यहां पर ब्रेक लगा देना है, सुई से या सेप्टी पीन से, थोड़ा सा खून बाहर आना जाये, तो यह जो ट्रिक होती है, उसे अस्पताल तक प जरूर बताना है, स्वस्तरे मस्तरे हिद्धी रही, थैंक यू सो मच